अगले सूत्र में जनक कहते हैं, नाहम देहो ना मे देहो जीवो नाहमहम ही चित अयमेव ही में बंध आसिद्धा जीविते स्पृहा। वे कह रहे हैं ना मैं देह हूं ना ही ये देह मेरी है, मैं जीव भी नहीं हूं, मैं तो चैतन्य मात्र हूं। और मेरे अंदर ये जो जीवन की इच्छा थी, देह की स्पृहा थी, वही मेरा बंधन था। ये क्या कह रहे हैं जनक? मैं देह भी नहीं हूं, ये देह भी मेरी नहीं है, मैं जीव भी नहीं हूं, मैं चैतन्य मात्र हूं। और मेरा बंधन तो यही था कि मुझ में जीने की इच्छा थी, यानी इस देह को बनाए रखने की इच्छा। मैं देह नहीं हूं। कैसे? देह अगर तुम होते तो देह के साथ जो कुछ भी घट रहा है वह तुम्हारे अपने हिसाब से ही होता, किंतु क्या कुछ भी तुम्हारे अनुसार होता है? आप कहते हो कि मैं देह हूं, किंतु क्या इस देह का जन्म आपके कहने से हुआ? क्या इस देह की मृत्यु आपसे पूछकर होती है? आप मरना नहीं चाहते, किंतु देह तो मर जाती है। आप बीमार होना नहीं चाहते, किंतु देह बीमार हो जाती है। आप बहुत जरूरी कोई काम कर रहे होंगे, ठीक, किंतु देह कहती है भूख लगी तो भोजन करना पड़ता है। आप कहते हो आलस बहुत आता है, यानी आप चाह रहे हो कि आलस ना हो, किंतु शरीर तो आलस कर रहा है। तो ना तो जन्म आपकी इच्छा से हो रहा है, न मृत्यु, ना बीमारी, ना स्वस्थ ही आप अपने इच्छा से होते हैं। होता है ना ऐसा कि डॉक्टर ने कई लोगों का इलाज किया, मान लेते हैं सबको एक ही बीमारी थी, सबको एक जैसी ही दवाई दी, लेकिन कुछ ठीक हो जाते हैं, कुछ नहीं होते, कुछ मर जाते हैं। तो किसी के शरीर ने, माने किसी शरीर ने उस दवाई को रिस्पॉन्ड किया और किसी ने नहीं किया। दिल का धड़कना ना आप चालू कर सकते हैं, ना आप रोक सकते हैं। श्वास को ना आप रोक सकते हैं, ना आप चालू कर सकते हैं। आपके रोके कुछ नहीं होना।
वासना, क्रोध, भूख, प्यास, कुछ भी तो आपके वश में नहीं है। यदि आप कह रहे हैं कि मैं देह हूं, यानी आप ही देह हैं, तो दिल भी आप हुए ना, धड़कन भी आप हुए, श्वास भी आप हुए, तो ये सब तो आपकी अनुमति से ही चलना चाहिए। माने आप ही चाहे तो रुक सकते हैं, माने आप धड़कन हैं, आप दिल हैं, आप धड़कना रुक सकते हैं, आप धड़कते हैं, धड़कना रुक सकते हैं, आप श्वास लेते हैं तो आप श्वास लेना बंद कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि अभी मुझे श्वास नहीं लेना। कई बार आप सोना नहीं चाहते किंतु नींद आ जाती है। कई बार आप सोना चाहते हैं किंतु नींद ही नहीं आती है, लोग दवाइयां लेते हैं, गोलियां लेते हैं। तो ना तो खाना, ना सोना, ना पीना, ना बीमारी, ना मृत्यु, ना जन्म, ये आप चाहो ना चाहो होता ही है। तो इन सब मामलों में तो देह पर आपका कोई वश नहीं चलता। फिर आप ये कह सके कैसे कह सकते हैं कि मैं ये देह हूं, मैं ये शरीर हूं? और जनक कह रहे हैं कि ना मैं ये शरीर हूं, ना ये शरीर, ये देह मेरी है। आप यदि कहो कि ये देह मेरी है, इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ कि आप ये कह रहे हैं कि इस देह के मालिक आप हैं। देह मेरी होने का अर्थ क्या होता है? ये गिलास मेरा है, माने मैं इस देह, इस गिलास का मालिक हूं। ये घर मेरा है, यानी ये इस घर का मालिक मैं हूं। तो इसी तरह जब आप कहते हैं कि ये देह मेरी है, कोई पूछे आपका आपसे इस शरीर की ओर इशारा करते हुए कि ये शरीर किसका है, तो आप कहेंगे मेरा शरीर, मेरी देह। तो इसका अर्थ हुआ कि आप इस देह के मालिक हैं। अब इसको एक नौकर के उदाहरण से समझिए। एक नौकर होता है, ठीक? नौकर यानी वह जिसका मालिक कोई और है और उसके अनुसार वह कुछ भी करता है, अपने अनुसार वह कुछ नहीं करता। जैसा मालिक कहता है वैसा नौकर करता है। तो अब यदि आप ये देह आपकी है तो आप देह के मालिक हुए, देह को आपके अनुसार आपके इशारों पर चलना चाहिए। किंतु देह के तो अपने ही अलग गुणधर्म है, नियम है, कानून है, वे आपकी कहां कुछ भी सुनती है। ये इतना बड़ा जो शरीर है, इसमें क्या कुछ भी आपके हिसाब से है? क्या कुछ भी आपने तय करा है? रंग, रूप, इसकी लंबाई, इसकी चौड़ाई, कौन चाहता है कि वो अंधा पैदा हो, लेकिन हो जाते हैं। कौन चाहता है कि वो बहरा पैदा हो, लेकिन हो जाते हैं। अंधे, लंगड़े, लूले, बहरे, हर तरह के पैदा हो जाते हैं। कौन जवानी में मरना चाहता है? कौन पैदा होते ही मर जाना चाहता है? लेकिन देह तो मर जाती है। तो आप फिर इसके मालिक क्यों कहाँ हुए? क्योंकि ये इसमें तो वो सब कुछ भी घट रहा है इसके साथ जो आप नहीं चाहते हैं। इसलिए जनक कह रहे हैं कि ना तो मैं ये देह हूं और ना ही ये देह मेरी है। ना हम देहो ना मैं देहो। आगे कह रहे हैं जीवो नाहमहम ही चित्त, मैं जीव भी नहीं हूं, मैं चैतन्य मात्र हूं। मैं जीव भी नहीं हूं। जीव यानी जीव यानी इस देह के साथ, इसमें इस देह के साथ इस देह में अपना पृथक अस्तित्व होने का जो भाव पैदा हो जाता है वह जीव है। मैं भाव खड़ा हो जाता है इसमें कि मैं अलग हूं, किंतु कुछ अलग दिख रहा हो, कुछ पृथक दिख रहा हो। दिखने से तो कुछ पृथक हो नहीं जाता। ये सूरज, ये जो शरीर है, क्या ये सूर्य से पृथक है? देखने से तो ऐसे ही लगेगा कि सूर्य देखो वहां है और तुम यहां हो, पर सूर्य वास्तव में है क्या? ऊर्जा। तो उसकी ऊर्जा तो तुम तक पहुंच रही है, और यदि सूर्य ना हो तो ये शरीर भी, ये देह भी ना रहे। तो सूर्य तो इससे पृथक है ही नहीं, वायु इससे पृथक नहीं है, मिट्टी इससे पृथक नहीं है, क्योंकि उन सबसे ही ये उठा है। और सामने जो कुछ तुम्हें दिख रहा है वह सब भी उन्हीं से उठे हुए हैं, उन्हीं से पैदा हुए हैं। तो पृथक दिखने से पृथक तो नहीं हो जाते। अब दस गिलास में जल भरा होने से जल अलग अलग तो नहीं हो जाएगा। जल माने एच टू ओ है तो वो एच टू ओ ही रहेगा, वो ओ टू एच नहीं हो जाएगा। और जब पृथक कुछ है ही नहीं तो तुम पृथक होने का ये अहंकार क्यों पाल लेते हो? यानी देह अलग प्रतीत हो रही है किंतु अलग है नहीं, और तुम जो कि देह नहीं हो वो देह से आसक्त हो जाता है। तुम देह से आसक्त हो जाते हो, देह से तादात्म्य कर लेते हो, और जैसे तादात्म्य होता है तो तुम स्वयं को देह मानने लग जाते हो, और जब तुम स्वयं को देह मानने लग जाते हो तो उसे ही जीव कहते हैं। वही अहंकार है, वहीं फिर मैं भाव का, अहंकार का पहाड़ खड़ा हो जाता है।
तो जिस प्रकार प्रकृति में जो कुछ है आप उसके साक्षी हो, वैसे ही जनक कह रहे हैं कि जिस प्रकार इस सारे संसार का मैं साक्षी हूं, उसी तरह इस देह का भी साक्षी हूं, क्योंकि मैं देह नहीं हूं, मैं सिर्फ इसका भी साक्षी मात्र हूं। और मैं यदि किसी का साक्षी हूं तो इससे मैं उसका मालिक नहीं हो जाता। ना तो मैं देह हूं, ना ही ये देह मेरी है, और ना ही मैं जीव हूं, मैं चैतन्य मात्र हूं। किंतु होता क्या है? होता उल्टा है। उल्टा कैसा? होता यह है कि आप ना तो देह हैं, ना देह आपकी है, किंतु अज्ञान के कारण आप देह से तादात्म्य कर लेते हैं, देह से आसक्त हो जाते हैं। आप स्वयं को देह की सेवा में झोंक देते हैं। इसी को तो जीव कहते हैं। जो देह से तादात्म्य कर ले, देह से आसक्त हो जाए और देह का ही गुलाम हो जाए, यानी देह जब आपकी मालिक हो जाती है, आप देह के मालिक नहीं थे, किंतु अज्ञान के कारण देह यानी प्रकृति ही जब आपकी मालिक हो जाती है, जब आप प्रकृति की ही सेवा में लग जाते हैं, तब उसे ही जीव कहा जाता है। और वही जनक कह रहे हैं कि मेरा बंधन था कि मैं देह की सेवा में लगा था, देह का गुलाम हो गया था, देह से आसक्त हो गया था और स्वयं को देह ही मानने लगा था, यही मानने लगा था कि यह देह मेरी है। किंतु अब देख पा रहा हूं कि देह यानी ये प्रकृति, ये तो अपने गुणों से चल रही है, इसके अपने नियम कानून है और उन पर मेरा कोई वश नहीं। तो फिर मैं देह कैसे हो सकता हूं या देह का मालिक कैसे हो सकता हूं? आसिध्या जीविते स्पृहा, जीवन से स्पृहा ही बंधन है। जीने की इच्छा, यानी कि अब चूंकि तुमने देह से तादात्म्य कर लिया है, देह से आसक्त हो गए हो, स्वयं को ही देह मानने लगे हो, तो जीने की इच्छा यानी देह को शाश्वत बनाए रखने की चाह ही बंधन है। किंतु क्या देह शाश्वत है? देह तो नश्वर है और जीव चाहता है कि देह बची रहे। यानी आप जो अनित्य है, जो नश्वर है, उससे आसक्त होकर उसको नित्य, उसको शाश्वत बनाने का प्रयास करते हैं और यह प्रयास ही बंधन है। प्रकृति गुणों पर चलती है, उस पर तुम्हारा कोई वश नहीं, किंतु उस पर वश करने की कोशिश ही बंधन है। जिसको मर ही जाना है, मिट ही जाना है, उसे आप बचा नहीं पाओगे। फिर चाहे कितने ही बड़े तुम सम्राट रहे हो या कितने ही बड़े तुम ज्ञानी रहे हो, चाहे कितने ही देश तुमने जीते हो, अमीर से अमीर व्यक्ति भी मृत्यु से एक पल भी नहीं खरीद सकता। सारे बंधन इस देह के हैं। मृत्यु का चाहे फिर वो भय हो, फिर चाहे वो मृत्यु का भय हो, परिवार का मोह हो, चाहे वो काम वासना हो, चाहे आलस्य हो, चाहे बीमारियां हो या दुख हो, अथवा किसी भी अन्य तरह का कोई बंधन हो, वह सब देह भाव के कारण ही अस्तित्व में आते हैं। इसीलिए बुद्ध कहते थे कि प्रकृति से लड़ो नहीं। शरीर में जो जन्म के साथ ही आते हैं, जो वृत्तियां, जो गुण, जो संस्कार, उनके साथ लड़ो मत, उनको जानो, उनको समझो। क्योंकि जो शरीर के साथ ही आए हैं वो तब तक रहेंगे जब तक शरीर रहेगा। शरीर के होते हुए उनको, उनसे लड़कर आप उनसे जीत नहीं सकते। हाँ, आप उनको समझ लो और ये जान लो कि आप शरीर नहीं हैं, तब आप फिर उससे पृथक हो गए। आप जब तक देह मानते हैं स्वयं को, तो देह की पीड़ा आपकी पीड़ा हो जाती है, देह की समस्या आपकी समस्या हो जाती है। किंतु जैसे ही आप जानते हैं कि आप देह नहीं हैं, तो वो दुख देह का दुख होता है। बताओ, जिसे आप अभी कहते हो ये मैं हूं, ठीक, उस देह से आप आसक्त हो। उस देह के बहुत सारे संबंध हैं, जैसे मान लो रिश्तेदारी, कोई आपका प्रियजन किसी तरह से उसे कोई समस्या हो जाए, दुखद घटना उसके साथ घट जाए, तो दुख पैदा होगा। क्या वो दुख आपको हो रहा है या इस देह के कारण वो दुख है? जो दुख आपको हो रहा है, क्या आप जिस गांव या शहर में रहते हैं उसके बगल में किस कोई गांव या शहर है, वहां के किसी व्यक्ति को वो दुख अनुभव हो रहा है? क्या उतना ही दुख उसे हो रहा है? नहीं। चूंकि आप इस देह से आ सकते हैं, इसलिए वो दुख, देह का दुख, इस मन का दुख आपका दुख हो गया है। तो इस बात को सतत स्मरण रखो, इसको ध्यान रखो, इसको जीवन में हर क्षण देखते रहो कि देह के साथ जो कुछ घट रहा है, क्या आप उसके मालिक हो? नहीं, तो फिर उससे उत्पन्न होने वाले सुख या दुख से भी मुक्त रहिए, उससे आसक्त होने की कोई आवश्यकता ही नहीं। जो कुछ भी घटता है आप केवल उसके साक्षी हो सकते हैं। देह या देह से संबंधित कोई दुखद घटना हो, उसके भी आप साक्षी हो हो जाएं, और कोई सुखद घटना हो तो उसके भी आप साक्षी हो जाएं। और ध्यान रखें कि जैसे वह सब जो दिखाई दे रहा है प्रकृति के गुणों के अनुसार चल रहा है, वैसे ही यह देह भी उन्हीं सब गुण धर्मों और नियमों का अनुसरण करती है।